अप्डेट करने के बाद आपको ओनलाइन ट्रांसपर संतोष के पांच मेनू उपलब्ध होंगे हर्षिप स्कोर पे क्लिक करके आप अपना हर्षिप स्कोर देख सकते हैं अगर आपका हर्षिप स्कोर नहीं दिख रहा है इसका मतलब आप इस साल SET ट्रांसपर में नहीं Eligible Unit Oblique Establishment पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इस SET में आप कहां कहां अपलाई करने के लिए योग है Eligible Unit List के साथ Unit की Location वह वहाँ पे उपलब्ध Vacancy भी आप देख सकते हैं जो कि आपको 24 वरने में काफी मददगार होगा इस Eligible Unit के लिस्ट में आपको अपने Choice को चुनना है और Ineligible Unit Public Establishment पे आप क्लिक करके देख सकते हैं कि आप कहां के लिए योगी नहीं है वह उसका कारण क्या है इसके बाद हम बात करते हैं इस वर्ष के SCT में अगर आपका ट्रांसपर दे है तो आप Choice कैसे बर सकते हैं Choice भरने के लिए आप किलिक करेंगे Record Choice पर इस पर किलिक करने के बाद आपको तीन मेनू को पलब्ध होते हैं Summer Chain General, Summer Chain Spatial, Summer Chain Retention General Choice सभी को भरना जरूरी है आईए अब हम बात करते हैं Summer Chain General Choice भरने की जैसे ही आप Summer Chain General पर किलिक करते हैं आपको दिखाई देगा Eligible Category उसमें कितने यूनिट उपलब्ध हैं और आपको Maximum कितनी चोईस हर केटेगरी में भर सकते हैं हर केटेगरी के यूनिट में से जिस यूनिट को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस पर किलिक करें सेलेक्ट होते ही उसका रन बदर जाएगा वै एक टिक मार्क लग जाएगा एक एक करके आप अपनी केटेगरी के यूनिट को सेलेक्ट करें जब स्क्रीन पर मैसेज आ जाएगा मैक्सिमम सेलेक्शन लिमिटरीज तो आप समझ लें कि इस कैटेगरी में इस से ज़्यादा यूनिट आप नहीं सेलेट कर सकते अगर आपको यूनिट चेंज करना है तो जिसको हटाना है उस पर दुबारा क्लिक करें वें हट जाएगा जिसको जोड़ना है उस पर क्लिक करें और उस पर लाल टिक मार्क लग जाएगा यूनिट को चुनते समय वहाँ पर उपलब्द वेकेंसी और रैंक जो की हार्शिप स्कोर के आदार पर निकाल गया है को जरूर देखें आपका रैंक जितना कम होगा वें यूनिट मिलने की संभावना उतनी ही जादा होगी दूसरे कैटेगरी के यूनिट पर जाने के लिए सबसे नीचे जाकर नेक्स्ट का बटन दबाएं अब आपको अगली कैटेगरी के इलिजबल यूनिट नजर आएंगे यहाँ पर भी आप अपने पसंदिदा यूनिट को चुने जब maximum selection limit reached का message आ जाए तो नीचे जाकर next पर क्लिक करें इसी परकार हर कैटेगरी में आप अपने पसंदिदा यूनिट का चुनाव करें अखरी में सारे चुने हुई यूनिट कैटेगरी वाइस एक जगे आ जाएंगे और आपको total count नीचे दिखाई देगा अब जैसे यहाँ पर 28 यूनिट यूजर दुआरा चुने गए हैं अब आपको इन 28 यूनिट को वरिता क्रम बरना है वरिता क्रम का मतलब आपका पहला, दूजरा, तीसरा, चोथा चौईस इन 28 में से कौन सी यूनिट है इन 28 यूनिट को आपको आपके वरिता क्रम के एसाब से 1 से 28 तक लगाना है अगर किसी वरिता क्रम को आप दुबारा भरने की कोशिज करेंगे तो आपके पास Already Preference Used का Message आएगा यानि कि उस वरिता क्रम पर आपने किसी और यूनिट को पहले ही रख दिया है आप एक ही वरिता क्रम पर दो यूनिट को नहीं रख सकते हैं अगर किसी एक यूनिट का वरिता क्रम बदलें अपने दुबारा Select किये गए सभी यूनिट को क्रमवार वरिता क्रम में लगाएं उसके बाद Submit को क्लिक करें जिससे की आपकी च्वाइस संतोस एप्लिकेशन में Submit हो जाएंगे चुनिवई यूनिट में अपनी नविन्तम रैंक जाज करने के लिए व्यू ओगलिक रिवाइच च्वाइस पर क्लिक करें संतोस एप्लिकेशन ट्रांसवर प्रोसेस करते समय आपके द्वारा वरिता क्रम में पहले से आखरी यूनिट को क्रमवार आपके हार्चिप स्कोर वहाँ पर उप्लब्द वैकेंसी और आपकी इलिजिबिल्टी को देखते हुए यूनिट आपको अलोट की जाएगी यहां ध्यान रहे कि यदि आन्यकरमी उसी इकाई के लिए आवेदन करते हैं उनका हार्चिप स्कोर आपसे हदिक या कम है तो आपकी रैंक बदल सकती है यदि आप चुनी वी यूनिट को बदलना चाहते हैं तो फिर पर एडिट बटन पर ख्लीक करें यूनिट को चुनने और वरिता देने की फिरकरिया को दोबारा दो रहें अब हम बात करते हैं समर्चेन इस्पेसल च्वाइस को भरने की समर्चेन इस्पेसल च्वाइस को भरने से पहले आपको समर्चेन जनरल च्वाइस को भरना आनिवारिये हैं समर्चेन जनरल च्वाइस भरने के उपरान जैसे ही आप समर्चेन इस्पेसल स्रेनी का चेन करेंगे आपको एक नोट दिखाई देगा कि आप summer chain special या summer chain extension में से किसी एक ही स्रेणी का chain कर सकते हैं summer chain special choice में आप बढ़ेंगे तो आपको exception type प्रदर्शित हो जाएंगे इन में से ही आप सही exception का chain करें chain के उपरांद आपको एक उप्स्रेणी प्रदर्शित होगी पुने उप्स्रेणी का chain करें उप्स्रेणी का chain करने के उपरांद प्रासंगीक दस्तावेज प्रकार का chain करें इसके पस्चाद select your file पे क्लिक करें तथा प्रासंगीक दस्तावेज को PDF रारूप में जिसका आपकार 250KB से जादा ना हो अपलोड करें इसके बाद next किलिक करें जिसके उपरांद आपको CRPF के सारे प्रतिस्तान क्लस्टर के तोर पर दिखाई देंगे सभी कलस्टर में आप किसी भी एक कलस्टर के प्रतिस्तानों में से दो एवं सारे प्रतिस्तानों में से दस प्रतिस्तान का chain कर सकते हैं जैसे ही आप प्रतिस्तानों को चुनेंगे उनकी सामने red tick लग जाएगा कुल 10 प्रतिस्तान का chain करने के उपरांद submit बटन पर किलिक करें जिसके उपरांद आपकी विशेज choice submit हो जाएगी अब हम बात करते हैं summer chain retention को भरने की summer chain retention को भरने से पहले आपको summer chain general choice को भरना अनिवारिये है summer chain general choice को भरने के उपरांद जैसे ही आप summer chain retention स्रेने का chain करेंगे आपको एक note दिखाई देगा कि आप summer chain special या summer chain retention में से किसी एकी स्रेट का challenge कर सकते हैं समर northern retention में आप बढ़ेंगे तो आपको एक drop down menu में retention के विविन प्रकार मिलते हैं इनमें से सही विकल्व का chain करें chain के उपरांग आपको नीचे दियेगे text box में आपका अनुरोद कारण 200 सब्दों में अंकित करें इसके उप्रान यदि आप संबंधित दस्तावेज अपलोड करना चाहते हैं तो Select Your File पर किलिक करें तथा प्रासंगिक दस्तावेज को PDF प्रारूप में जिसका आकार 250KB से ज़्यादा नहो अपलोड करें अपलोड करने के बाद Next पर किलिक करें जिसके उप्रान आपकी Retention Choice